अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। और आज हम अच्छे नहीं हैं बिल्कुल, मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द है सुबह से। फिर भी मैंने वीडियोस editing किया और फिर अपलोड किया, क्योंकि मैंने अब खुद से वादा किया है कि मैं डेली एक वीडियो अपलोड करूँगी आप सबके लिए। तो मैं सोची मुझे कुछ भी हो, लेकिन मुझे हर हाल में एक वीडियो डेली अपलोड करना है, ताकि आपको दिखाना है मैं घर में क्या करती हूँ, नहीं करती हूँ। थोड़ा सा अभी मैं नॉर्मल हूँ, थोड़ा ठीक लग रहा है अभी, क्योंकि थोड़ा सा लेटी थी तो अच्छा लग रहा है। अभी शाम का हो रहा है, आठ बजने में दस मिनट टाइम है, बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। और अभी मैं जाके नहाई हूँ, क्योंकि मेरे सर में बहुत ज़्यादा, हर दो दिन पे मेरे सर में दर्द हो रहा है, पता नहीं किस वजह से। मैं दवा भी खा रही हूँ, लेकिन दो दिन ठीक रहता है, दो दिन के बाद फिर से दर्द हो जाता है सर में। और मैं डॉक्टर भी दिखाई हूँ, लेकिन कोई दवा से थोड़ा आराम होता है, जब तक दवा खाते तब तक फिर वैसे ही हो जा रहा है। कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ नहीं करूँ। अभी मुझे वेजिटेबल्स भी घर में नहीं है, कोई फ्रूट्स नहीं है, और यहाँ से थोड़ा दूर है जाने में, मार्केट नज़दीक नहीं है। नज़दीक मार्केट है लेकिन हम वहाँ नहीं जाते हैं, वहाँ जाने के लिए सेफ़ नहीं है बिल्कुल अकेले, तो हम वहाँ नहीं जाते, हम डायरेक्ट ऑटो करके मुंब्रा चले जाते हैं। तो अभी बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, समझ नहीं आ रहा अभी क्या करूँ नहीं करूँ, क्योंकि अभी मुझे खाना भी बनाना है और वेजिटेबल्स भी लाना है, फ्रूट्स भी लाना है, कुछ सामान भी लाना है मार्केट से, जो कि अभी मैं खाना बनाऊंगी तो फिर मैं मार्केट नहीं जा पाऊँगी, मार्केट लेट हो जाएगा, और लेट हो जाएगा तो फिर और सारा मार्केट बंद हो जाएगा। उसके बाद अभी मैं सोच रही हूँ खाना बनाऊँ या मार्केट जाऊँ। अगर मैं मार्केट जाती हूँ तो खाना नहीं बना पाऊँगी, खाना लेट हो जाएगा बनाने में। अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ नहीं करूँ। और चाय भी मैंने अभी अभी मैं बना रही हूँ, अभी पीऊँगी थोड़ा सा, देखूँगी सर का दर्द कम हो रहा है कि नहीं। अदरक वाली चाय मैं बना रही हूँ अभी। और आप सब मुझे प्यार दें, सपोर्ट करें। मैंने वीडियो अभी अभी छः छः साढ़े छः बजे मैंने अपलोड किया एक वीडियो, तो आप बहुत सारा प्यार दें, आपकी प्यार की ज़रूरत है हमें, और सपोर्ट करें। आपके सपोर्ट से मुझे मोटिवेशन मिलेगा, तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें और दुआओं में याद रखें हमें हमेशा। और आप सब अच्छे रहें, क्योंकि आपकी सेहत अच्छी नहीं रहेगी तो फिर आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अभी मैं कोशिश कर रही हूँ कुछ करने के लिए, तो कभी बीमार हो जा रही हूँ, कभी कुछ कभी कुछ, कुछ ना कुछ होता ही रह रहा है मेरे साथ।
चाय हमारा बन गया है, अब मैं पीऊँगी चाय थोड़ा और फिर मैं खाना बनाऊँगी। बच्चे भी आ जाएंगे ट्यूशन से। और बच्चे भी आज अगर मैं सात बजे नहीं उठती तो बच्चे भी आउट सात दस में मैं, मेरा आँख खुला अचानक से, तो मैं देख रही हूँ सात दस हो रहा है, तो फिर मैंने बच्चों को भेजा। और इसी तरह तो कल से पता नहीं क्या हो गया है, जब आती है स्कूल से सोती नहीं है और जब ट्यूशन का टाइम हो रहा है वो सो जा रही है। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। ट्यूशन में भी टीचर बोल रही थी डेली वो लेट आ रही है। अभी क्या करेंगे, बच्चे हैं, सो जाती है, उसको उठाने में भी अच्छा नहीं लगता है। फिर भी मैं उसको जैसे पता नहीं कब सोई थी, लेकिन मैं जस्ट उठी और फटाफट उसको उठाई, उसका बाल बनाई, फिर मैंने उसको भेजा, तीनों को भेजा। नायला तो आके सो जाती है, दो दिन से सो जा रही है, लेकिन ये नहीं सोती है। ये दिन में भी नहीं सोती है, रात में भी नहीं सोती, इसका यही प्रॉब्लम है। ये सोती ही नहीं है, इसको नींद ही नहीं आता है। और अदीबा भी अभी आएगी, सो जाएगी, और रात में मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करती है, रात में सोती नहीं, और उसके वजह से शायद मेरी भी नींद पूरी नहीं हो रही है। मुझे भी नींद का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, नींद नहीं आता है जल्दी, बच्चों के वजह से। बच्चे नहीं सोते हैं तो फिर नींद नहीं आता है, तो वो नहीं सोती है तो मुझे भी नींद नहीं आता है। और फिर जब वो सो जाती है मेरा टाइमिंग पूरा हो जाता है ट्यूशन या स्कूल का, सुबह बच्चों के लिए उठने के लिए, तो इसके वजह से मेरा भी नींद ख़राब हो जा रहा है। माँ बनना इतना आसान नहीं है, बहुत टफ है। और एक बार में तीन तीन बच्चों को संभालना, वो भी जब छोटे थे तो और ज़्यादा दिक्कत था, अभी तो थोड़ा बड़े हो गए हैं तो थोड़ा सा समझती है सब दोनों, लेकिन पहले तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता था क्योंकि तीनों ही बहुत छोटी छोटी थी, ज़्यादा गैप नहीं है तीनों में। चाय हमारा बन गया है, इसके साथ मैंने मिक्सचर लिया है, मैं मिक्सचर खाऊंगी, थोड़ा अच्छा लगेगा मुझे, इसके वजह से मैं चाय और मिक्सचर। आइए आप भी हमारे साथ चाय पीने और मिक्सचर खाने। मैंने एक छोटा सा वीडियो दिन में बनाया था, एक मैंने ऑनलाइन मंगाया है सामान, मैं उसका वीडियो जब अपलोड करूँगी आपको देख लेना क्या मंगाया मैंने। और मेरा भी उसके साथ फर्स्ट एक्सपीरियंस है, काफ़ी ज़्यादा मुझे तो मतलब यकीन ही नहीं हो रहा है इतना ज़्यादा अच्छा मिल सकता है इतना कम प्राइस में। और मैं उसका मतलब फ़र्स्ट एक्सपीरियंस जो भी था मेरा, मैं पहली बार इस्तेमाल की लाइफ में, मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया था। और मुझे मतलब यकीन नहीं हो रहा कि इतना ज़्यादा अच्छा मिल सकता है। मैं फ़्लिपकार्ट से मंगाई थी और मैं जो कुछ भी मंगाती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा मैं फ़्लिपकार्ट से मंगाती हूँ। ये कोई स्पॉन्सर नहीं है, मैं ऐसी, आप हमारे फैमिली हो तो मैं बता दे रही हूँ, मैं कोई भी चीज़ अगर दिखाती हूँ मंगाती हूँ तो वो स्पॉन्सर नहीं होता है, वो मैं मंगाती हूँ तो बताती हूँ ताकि आप भी अगर लेना चाहो तो ले सकते हो। तो मैं उसका वीडियो और पूरा रिव्यू मैंने उसका दिया है।
और जो भी था मेरा उसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छा, मतलब यकीन नहीं हो रहा इतना ज़्यादा अच्छा मिलेगा। और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुआ, बहुत अच्छा लगा मुझे कि मतलब कोई चीज़ मंगाओ अगर अच्छा होता है तो अच्छा लगता है, कोई चीज़ मंगाओ ख़राब हो जाता है तो मूड पूरा ख़राब हो जाता है, उसको फिर रिटर्न मारो, फिर दो तीन दिन लगेगा, फिर उसका टाइम लग जाता है, पूरा चला जाता है। अभी भी एक मैंने मंगाया था, तीन चार छोटे छोटे फूल आ गए हैं वो, मैं मैं तो उस वीडियोस में बड़ा बड़ा देखी, लेकिन आ गया है वो छोटा, तो मैंने उसको रिटर्न मारा, अभी तक वो आके लेके नहीं गया है डिलीवरी बॉय। तो वही होता है, कोई चीज़ मंगाओ अगर अच्छा नहीं मिलेगा तो फिर मूड ख़राब हो जाता है पूरा। और फिर आप इतना बड़ा कप देखोगे तो बोलोगे इतना चाय पीती हैं, मुझे अच्छा लगता है मैं इतने ही इतने बड़े कप में चाय पीती हूँ। छोटे कप में पीऊँगी तो मुझे खुद लगेगा कि मैं चाय पी नहीं हूँ, इसके लिए मैं इतने बड़े कप में, ये मेरा ही कप है, इसी जो कुछ भी मैं इसी में पीऊँ, ब्लैक कॉफ़ी पीऊँ या कॉफ़ी पीऊँ या चाय पीऊँ, मैं इसी में पीती हूँ। मुझे यही, और जब तक इसमें मैं नहीं पीऊँगी मुझे अच्छा नहीं लगेगा। और मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ जो कि मैं पहले किया करती थी, अब तो बच्चों में, घर में, हर चीज़ में इंसान बिजी हो गया है, लाइफ में अपने अपने ही लाइफ में, बच्चों में बिज़ी हैं। लेकिन पहले बहुत अच्छा लगता था कोई भी काम करने में, किसी का देख के कंपटीशन होता था कि वो बना रही है तो मैं भी बनाऊँ। तो मैं एक चीज़ दिखाना चाह रही हूँ आपको, ये देखें मेरे हाथों का बेडशीट मैंने खुद से बनाया है और ये दस बारह साल पुराना है, लेकिन आज भी आप देख सकते हैं कितना न्यू दिख रहा है ये। इसमें बहुत मेहनत लगता है, लेकिन यादगार, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा यादगार चीज़ है। मैं पहले बनाया करती थी, लेकिन अब अब तो दिल भी नहीं करता बनाने का, क्योंकि अब बच्चे हैं, खुद भी कभी ठीक रहो कभी ठीक नहीं रहो, इसके वजह से। लेकिन पहले बहुत हम बनाया करते थे, बहुत अच्छा लगता था पहले ये सब बनाने में। स्कूल से आते थे फिर हम लोग यही सब बनाते थे, घर में काम करना, फिर ये सब बनाना, फिर पढ़ाई भी करना, सब किया करते थे हम लोग। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाला चादर, मैं हमेशा बिछाती हूँ। और ये मुझे, ये देख सकते हैं आप, ये पूरा मैंने अपने हाथ से बनाया है।
ये इसका पिलो कवर है, ये डिज़ाइन का। साइड में ये है इसका डिज़ाइंस। मैं एक बात आपको बताना चाहती हूँ कि मैं अब डिसाइड की हूँ कि मैं अपने चैनल का नाम बदल दूँ, दूसरा रखूँ, और मैं क्या रखूँगी वो आपको मैं आगे वाले वीडियो में बताऊँगी, क्योंकि अभी तक मैंने खुद डिसाइड नहीं किया है। बहुत सारा नाम मैंने सोचा है, लेकिन क्या रखूँ अभी तक मैंने कंफर्म डिसाइड नहीं किया है। लेकिन मैं आज शायद मैं नाम चेंज कर दूँ, क्योंकि बहुत लंबा हो जा रहा है वो नाम। मैं सोच रही हूँ थोड़ा सा अलग रखूँ, और उस टाइम मैंने सोचा नहीं था क्या रखना है, बस दिमाग में जो आया मैंने रख दिया। तो मैं अगर अपना नाम, चैनल का नाम बदलूँगी तो फिर मैं आपको बताऊँगी। और कल से मेरे हाथ में देखें फिर से मेरी एलर्जी चालू हो गई है, हाथ में और गले में हो रहा है। मैंने इसका दवा भी कराया था, फिर भी ये अभी फिर कल से हो रहा है, पूरा रेड रेड, पता नहीं कैमरा में दिख रहा कि नहीं। फिर से मेरा चालू हो गया है ये, पता नहीं किस वजह से हो रहा है, समझ नहीं आ रहा है। ये कहीं भी नहीं होता है, सिर्फ यहीं दोनों हाथ में और गले पे होता है बस। और इसके लिए मैं दवा भी लगा रही हूँ, लेकिन दवा लगा रही हूँ जब तक ठीक हो रहा है, दवा के बाद फिर हो जा रहा है, पता नहीं क्यों। अभी हो रहा है साढ़े आठ और मैं जा रही हूँ अभी खाना बनाने। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Kashmiri chicken और पुलाव। आज मेरी बेटी का पसंद का मैं खाना बनाऊँगी। आज मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा पसंद है Kashmiri chicken, तो मैं उसके लिए Kashmiri chicken बनाऊँगी और पुलाव बनाऊँगी आलू वाला। अगर पॉसिबल हुआ तो दिखा पाऊँगी, नहीं हुआ तो उसका रेसिपी कभी बना के अपलोड करूँगी अपने चैनल पे। तो अभी मैं जा रही हूँ बनाने, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है। यहाँ पे मैं बना रही हूँ Kashmiri chicken. यहाँ पे मैंने चार प्याज चॉप करके, फाइनली चॉप करके, और हम इसमें तड़का में हम डालेंगे तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी सब डाल के, गरम मस, खड़े मसाले जो भी है हम इसमें डाल के, फिर हम इसे एक किलो चिकन है तो मैं यहाँ पे चार प्याज डाली हूँ मीडियम साइज़ का, और इसे अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। यहाँ पे मैंने मसाला सारा डाल दिया है। यहाँ पे मैंने डाला अदरक लहसुन का पेस्ट, कश्मीरी लाल मिर्च और तीखे वाली थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि बच्चे भी खाते हैं, बच्चों के लिए मैं ज़्यादा करके बना रही हूँ। तो यहाँ पे वहाँ मैंने डाला है और हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और यहाँ पे जीरा और काली मिर्च का पाउडर मैंने डाला है। और यहाँ पे मैं डाली हूँ तंदूरी मसाला, थोड़ा सा उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है तंदूरी मसाला डालने से। आपके पास है तो डालें, नहीं तो ऐसे भी आप बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का टमाटर भी डाला था। अच्छे से जब टमाटर गल गया था तब मैं सारा मसाला डाली थी और मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं।
और यहाँ पे हम अब चिकन भी डाल देंगे। चिकन को भी अच्छे से मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ और एक हाथ से चला रही हूँ, इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत हो जा रहा है। तो मैंने यहाँ पे चिकन डाल दिया था और ये इसे भी अच्छे से भून लेंगे चिकन को मसाले में। तो यहाँ पे मैं अच्छे से मसाला को भून लूँगी चिकन के साथ और फिर मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से भूनूँगी। और मसाला भूनते टाइम मैंने थोड़ा पानी भी डाला था। और यहाँ पे हमारा अच्छे से Kashmiri Chicken हमारा बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी हो चुका है। इसके साथ मैं बनाई हूँ sada pulao। आलू मैंने नहीं डाला था, मैं सोची थी कि आलू डालूँगी लेकिन मैंने नहीं डाला। आज इसके मैं आलू डाल के भी बनाती हूँ, आलू मटर भी डाल के बनाती हूँ, बहुत अच्छा बनता है। लेकिन मैंने आज सादा एकदम प्लेन पुलाव बनाया है। इसका रेसिपी मेरे चैनल पे है, अगर आपको बनाना है तो देख सकते हैं। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो, हमारा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो ढेर सारा प्यार दे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह।